Hello friends, mission for perfect study में आपका स्वागत है। मैं Anoop Pandey. GENERAL STUDIES EVERGREEN QUESTIONS की सीरीज के पार्ट थ्री में हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट वन, पार्ट टू को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि वो सारे एग्जाम, वो सारे जो है क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में पूछे जा चुके हैं और DSSSB एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जुलाई एंड में आपका टीचर का एग्जाम होने वाला है और उसकी प्रिपरेशन के लिए आप लोग कमर कस के तैयार हो जाइए, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चंस आपको बताए जा रहे हैं वो सारे क्वेश्चंस वन बाय वन आप उसको याद कर लीजिए, ठीक है। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि लगभग 50 टू 60% क्वेश्चंस आपके जरूर आएंगे अगर आप इस सीरीज के सारे वीडियोस को देखोगे। और यकीन मानिए जब तक एग्जाम आपका होगा तब तक हम आपको बहुत सारे क्वेश्चंस बता चुके होंगे, ठीक है। तो, अ, ये जो है, अ, पार्ट थ्री है और हम अपने क्वेश्चंस को देखते हैं। So the first question is Himalayan Mountaineering Institute is at. Himalayan Mountaineering Institute कहाँ पर है? दार्जिलिंग, देहरादून, अ, मार्मागोवा और दिसपुर। तो इसमें से है आपका दार्जिलिंग में, ठीक है। So the correct answer is Darjeeling, जो कि वेस्ट बंगाल में है। यहाँ पर हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट सिचुएटेड है। Next question, how much districts are there in Punjab? Punjab में कितने जिले हैं? तेरह, सत्रह, बाईस, पंद्रह। तो पंजाब में बाईस जिले हैं, ठीक है। So the correct answer is C. आप इसके साथ ही जितने भी स्टेट्स हैं भारत में उन सब में कितने कितने जिले हैं ये भी आप एक लिस्ट बना लीजिए, इसको याद कर लीजिए, क्योंकि अगर पंजाब का पूछा है तो दूसरे स्टेट्स का भी पूछ सकता है, ठीक है। Next one is Indira Gandhi Centre for Atomic Research established in nineteen seventy one is located at. Indira Gandhi Centre of Atomic Research जो कि 1971 में बना था, ये कहाँ पर, अ, स्थित है? कलपक्कम, चेन्नई में अवस्थित है, ठीक है। हाउ में, how much districts are there in Tamil Nadu? देखिए जैसा कि मैंने बोला था कि अदर स्टेट्स का भी पूछ सकता है कि वहाँ कितने जिले हैं, तो पंजाब का इन्होंने पूछा था बाईस जिले थे वहाँ पे, और तमिलनाडु में कितने जिले हैं? बत्तीस जिले हैं। So the correct answer is D thirty two. Jaspal Rana is associated with which of the following games? Jaspal Rana जो है, अ, इनमें से किस खेल से संबंधित हैं? ये देखिए उत्तराखंड के हैं, ठीक है, और ये भारतीय, अ, जो है शूटिंग से रिलेटेड है, ये शूटिंग, अ, खिलाड़ी हैं। और from Uttarakhand he was a gold medalist in 1994 and 2006 Asian Games. उन्नीस सौ चौरानवे और 2006 में जो एशियन गेम्स हुए थे उस, उनमें ये जो है गोल्ड मेडलिस्ट थे, ठीक है, जसपाल राणा जी। और कॉमनवेल्थ गेम्स 1988 में जो हुए, 2002 और 2006 में भी ये विनर रहे। So he is a famous shooter, Indian shooter Jaspal Rana.
Next one is the black flag signifies. काला झंडा किसको आ, मतलब दिखाता है? काले झंडे से क्या प्रतीत होता है, किस चीज को रिप्रेजेंट करता है काला झंडा? रिवॉल्यूशन, ठीक है, डेंजर, जैसे कि विद्रोह वगैरह होता है, आंदोलन होते हैं, उनको रिप्रेजेंट करता है, कि पीस यानी शांति को रिप्रेजेंट करता है, प्रोटेस्ट या truce. So it represents protest. कहीं पर भी प्रोटेस्ट होता है तो लोग काला झंडा दिखाते हैं, मतलब विरोध प्रदर्शन करते हैं, ठीक है। तो काले झंडे का मतलब हो जाएगा प्रोटेस्ट से, प्रोटेस्ट को सिग्निफाई करता है black flag. Tripitaka are sacred books of, Tripitaka जो है किस धर्म ग्रंथ, धर्म का जो है पवित्र ग्रंथ है या पवित्र किताब है? बुद्धिस्ट का है, हिंदूज का है, जैन का है, none of the above. So ये त्रिपिटक जो है ये बुद्धिस्ट का जो है सेक्रेड बुक है, ठीक है। So the correct answer is Buddhists, option number A. Rabindranath Tagore's Jana Gana Mana has been adopted as India's national anthem. Rabindranath Tagore का जो जनगण मन था वो भारत में जो है एक राष्ट्रीय गीत के रूप में स्वीकार किया गया। How many stanzas of the said song were adopted? इस गीत के कितने स्टैंजा, कितने जो स्टैंजा होते हैं उनको स्वीकार किया गया? तो आपको यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन दिया है only one, only the first stanza, the whole song, third and fourth stanza, first and second stanza. तो देखिए केवल पहले स्टैंजा को इसमें इंक्लूड किया गया था, ठीक है। Only the first stanza was adopted in its Hindi version. ये बंगला में लिखा था इन्होंने। ये uh, इस, इस सॉन्ग का नाम था टोटल भारत भाग्य विधाता, विधाता। इसको रविन्द्रनाथ टैगोर जो है बंगला में लिखे थे। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, सॉरी, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी हमारी, उसने राष्ट्रीय गीत के रूप में इसको 24 जनवरी 1950 को स्वीकार किया हिंदी भाषा में, ठीक है। और केवल पहला जो स्टैंजा था उसको स्वीकार किया गया as a national anthem of India. Madhubani, a style of folk painting, is popular in which of the following states in India? Bharat के निम्नलिखित में से किस राज्य में मधुबनी स्टाइल का जो फोक पेंटिंग है वो पॉपुलर है? तो ये है मधुबनी आपका बिहार में। So the correct answer is Bihar. Who is the author of the book Forbidden Verses? इस किताब का लेखक कौन है फॉरबिडन वर्सेस का? तो इसके हैं अबू नवास, अबू नुवास। अबू नुवास एक क्लासिकल अरेबिक पोएट हैं और ईरान के हैं ये, ईरान के, ठीक है।
Which of the following English films was first was the first one to be dubbed in Hindi? इनमें से कौन सी जो है फिल्म है जिसको सबसे पहले हिंदी में डब किया गया था? तो वो है Aladdin. So the correct answer is A. There are how many non permanent members of the Security Council? Security Council में कितने नॉन परमानेंट सदस्य हैं, नॉन परमानेंट मेंबर हैं? तो वो है दस। पाँच तो हैं परमानेंट मेंबर और बाकी दस जो हैं नॉन परमानेंट मेंबर हैं और वो चेंज होते रहते हैं। वेम्बनाद इज, वेम्बनाद क्या है? It is a sea port, lagoon lake, mountain peak, multipurpose project. तो ये है एक लैगून लेक है। लैगून लेक क्या होता है? लैगून वो होता है जहाँ पर कोई वाटर बॉडी किसी बड़े वाटर बॉडी से सेपरेट होता है through a small land mass. यहाँ पर आप देखिए इसके चार, ये एक छोटा सा लैंड मास है और इसके चारों तरफ पानी ही पानी है, वाटर ही वाटर है, नहीं बहुत बड़ा वाटर सोर्स है, ठीक है। और इस लैंड मास के थ्रू एक छोटा सा वाटर सोर्स सेपरेट हो रहा है, अलग हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं लैगून। मतलब पानी का एक ऐसा छोटा सा संग्रह जो है, जो कि किसी छोटे से लैंडमास के थ्रू एक बड़े जल स्रोत से अलग होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? लैगून झील कहते हैं। जैसे आपका चिल्का झील है, चिल्का झील आपका उड़ीसा में है, खारे पानी की झील है, और ये बंगाल की खाड़ी जो समुद्र है उससे सेपरेट होता है, ठीक है। सो वेम्बनाद क्या है? एक लैगून लेक है। How many dynes are there in one gram weight? एक ग्राम में कितने डाइन होते हैं? देखिए ग्राम के जो है दो और भी यूनिट्स होते हैं, एक होता है न्यूटन और एक होता है डाइन, और ये बल के भी मात्रक हैं, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है उसके। तो <clears throat> एक ग्राम में कितने डाइन होते हैं? 981। So the correct answer is C. एक किलोग्राम में 9.81 न्यूटन होता है और एक न्यूटन में 10 to the power five dyne होता है। ये भी आप याद रखिए, ये कन्वर्जन्स बहुत पूछे जाते हैं। एक किलोग्राम में 9.81 न्यूटन होता है और एक न्यूटन में 10 to the power five dyne होता है और एक ग्राम में नौ सौ इक्यासी डाइन होता है, ठीक है। तो ग्राम को कन्वर्ट करेंगे डाइन में तो एक ग्राम बराबर नौ सौ इक्यासी डाइन आएगा, ठीक है। ये C G H S, C G S जो है इसका यूनिट है, न्यूटन जो है एसआई यूनिट होता है और, अ, डाइन जो होता है वो सीजीएस, सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड, उस, अ, सिस्टम में ये वेट का यूनिट होता है। Okay, next one is modern football is said to have evolved from. जो आधुनिक फुटबॉल है ये किस देश की, अ, से जो है, अ, इसका शु-, शुभारंभ हुआ है, किस देश ने इसको शुरू किया, शुरू किया हुआ माना जाता है? जो आधुनिक फुटबॉल है उसको किस देश से शुरू किया हुआ माना जाता है? तो वो देश है इंग्लैंड। इंग्लैंड से शुरू हुआ माना जाता है आधुनिक फुटबॉल। फिर है Shaurya Chakra made up of bronze is awarded for. Shaurya Chakra जो कि ब्रॉन्ज से बना होता है वो किस लिए जो है प्रदान किया जाता है, किस लिए पुरस्कृत किया जाता है, किस चीज के उपलक्ष्य में? तो it's a gallantry otherwise than in the face of the enemy, most conspicuous bravery for some act to self sacrifice, gallantry in presence of the enemy, none of the above. So the correct answer is gallantry otherwise than in the face of the enemy. मतलब कि, अ, शत्रु का सामना न करते हुए अगर आप कोई वीरता दिखाते हैं तो जो अवार्ड मिलता है वो मिलता है Shaurya Chakra. So it's a gallantry otherwise than in the face of enemy. The Shaurya Chakra is an Indian military decoration awarded for valour, courageous action और self sacrifice while not engaged in direct action with the enemy. जब आप शत्रु के साथ डायरेक्ट, अ, एक्शन में इन्वॉल्व नहीं है और आप कोई वैलर का काम करते हैं, कोई, अ, जो है करेजियस वर्क करते हैं, कोई बहुत, अ, बड़ा काम करते हैं, तो जो, अ, अवार्ड मिलता है गैलेंट्री अवार्ड, उस, उसको बोलते हैं शौर्य चक्र। ठीक है, it may be awarded to civilians as well as a military personnel. ये एक साधारण नागरिक को भी मिल सकता है, जो सिविलियन नागरिक है उसको भी मिल सकता है और मिलिट्री पर्सनल को मिल सकता है। समटाइम्स पॉस्थ्यूमसली, कभी कभार मरणोपरांत भी दिया जाता है। It is the peace time equivalent of Vir Chakra. इसको जो है वीर चक्रा का एक पीस टाइम इक्विवेलेंट माना जा सकता है। ठीक है, सो शौर्य चक्र कब मिलता है? शौर्य चक्र मिलता है जब, अ, दुश्मन के डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट में, यानी दुश्मन से डायरेक्ट जो लड़ाई होती है उसमें न होकर के कहीं और अगर आप वीरतापूर्ण कार्य करते हो तो उसके लिए आपको जो, अ, गैलेंट्री अवार्ड मिलता है वो होता है शौर्य चक्र, शौर्य चक्र। ठीक है, the theory of economic drain of India during British imperialism was, uh, propounded by. जब ब्रिटिश का साम्राज्यवाद था उस समय भारत में जो इकोनॉमिक ड्रेन हुआ, जो हमारे आर्थिक, अ, अप-, अपचय हुआ, यानी घाटा हुआ जो आर्थिक, ठीक है, रिडक्शन हुआ, तो ये वाली थ्योरी, इस थ्योरी को किसने प्रोपाउंड किया, किसने प्रतिपादित किया इनमें से? Jawaharlal Nehru, Dadabhai Naoroji, R C Dutt, M K Gandhi. So the correct answer is Dadabhai Naoroji. इन्होंने ही the theory of economic drain of India during British imperialism ये दिया, Dadabhai Naoroji. Who wrote Geet Govind? Geet Govind की रचना किसने की? तो इसकी रचना की है जयदेव ने, ठीक है। Dandiya is the popular dance of, Dandiya कहाँ का पॉपुलर डांस है? तो ये गुजरात का पॉपुलर डांस है। और गुजरात के और भी डांसेस होते हैं, जैसे गरबा है, गरबी है, रास है, और टिप्पणी फोल्क डांस है, भवाई डांस है, हुडो है, और डेंगी नृत्य है, और पढ़ार है। <clears throat> तो ये सभी जो है गुजरात के ट्रेडिशनल डांसेस हैं, डांस फॉर्म्स हैं, आप इनको याद कर सकते हो। The headquarters of Sahitya Akademi is at, Sahitya Akademi का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो यह है नई दिल्ली में। So the correct answer is option number C, New Delhi. और इसका नाम रविंद्र भवन है, इसको रविंद्र भवन भी बोलते हैं, साहित्य अकेडमी का जो हेडक्वार्टर है। Which of the following books has been written by Vikram Seth? Vikram Seth ने इनमें से कौन सी किताब लिखी है? तो विक्रम सेठ ने लिखी है a suitable boy. So the correct answer is D, option number D, a suitable boy. Aurobindo was the author of, Aurobindo Ghosh जो थे वो इनमें से किस किताब को लिखे थे? तो वो किताब का नाम है Savitri. So the correct answer is D, Savitri. Mangla oil well is located in, Mangla तेल का जो कुआँ है वो किस राज्य में अवस्थित है? वो है राजस्थान में। So the correct answer is B, Rajasthan. Which of the following is not a session of Lok Sabha? इनमें से कौन सा जो है लोकसभा का सेशन नहीं है? देखिए, आपने सुना होगा कि लोकसभा में बजट सेशन होता है, जब सब लोग आते हैं, सारे एमपीज इकट्ठा होते हैं और डिस्कशन होता है। तो बजट सेशन सुना है आपने, विंटर सेशन सुना है, मानसून सेशन सुना होगा, लेकिन समर सेशन नहीं होता है। इसलिए इसने पूछा है कि कौन सा सेशन लोकसभा में नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा summer session. Correct answer is option number B. इसमें देखिए कुछ हिंदी में भी क्वेश्चंस हमने इसमें इंक्लूड किए हैं।
डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड द्वारा लुइस वॉशकॉन्स्की पर की गई पहली मानव हृदय प्रत्यारोपण शल्य क्रिया किस वर्ष में की गई? देखिए, पहली बार जो ह्यूमन हार्ट ट्रांसप्लांटेशन सर्जरी हुआ था वो एक 53 इयर्स ओल्ड वॉशकॉन्स्की थे, लुइस वॉशकॉन्स्की। तो वो जो है उनका हार्ट फेल हो गया था और उसकी वजह से वो जो है मरणासन्न हो गए थे। तो उनको पहली बार, वे दुनिया में पहली बार ऐसा हुआ कि उनको जो है हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया। एक कोई लेडी थी 25 इयर्स की जो जिसका कि एक्सीडेंट हो गया था, तो उसका हार्ट उसको लुइस वॉशकॉन्स्की को ट्रांसप्लांट किया गया, ठीक है। और वो ईयर था 1967। So the correct answer for this question is option number A 1967, ठीक है। और ये साउथ अफ्रीका के थे लुइस वॉस्कॉन्स्की, ठीक है। Integral coach factory ICF is situated at, integral coach factory कहाँ पर है? ये चेन्नई के पेराम्बूर नामक स्थान पर है, चेन्नई में पेराम्बूर नामक स्थान पर इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, जहाँ पर इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में रेल के डिब्बे बनते हैं, ठीक है, रेल कोच जो है तैयार होते हैं। निम्न में से कौन से राज्य में अंग्रेजी राजभाषा है? तो इन राज्यों में से किस राज्य की भाषा अंग्रेजी है? वो है नागालैंड। भारतीय सेना के पहले भारतीय चीफ आर्मी स्टाफ कौन थे? Doctor J K M Cariappa, doctor K M Cariappa, sorry. Red Cross की स्थापना किसने करी थी? तो रेड क्रॉस की स्थापना करी थी जे हेनरी डोनेंट। देखिए, एक होता है इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी और एक होता है इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी। तो इंटरनेशनल जब आपसे पूछा जाए इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना किसने की, तब आप कहोगे जे एच डूरंट, डूनेंट, यानी जे हेनरी डूनेंट, ये इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी के फाउंडर थे। और जो इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी के फाउंडर हैं उनका नाम है क्लाउडे हिल, उनका नाम है क्लाउडे हिल। गोपाल कृष्ण गोखले देखिए, गणित के शिक्षक से आरंभ करते हुए फर्ग्यूसन कॉलेज पुणे के प्राचार्य के ओहदे तक पहुँचे, ये भी सही है बिल्कुल। इन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करी, ये भी सही है। 1905 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, ये भी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊपर के सभी, यानी ऑल ऑफ द अबव, इसमें से सारे आंसर्स सही हैं।
एक सामान्य वयस्क कुत्ते में कितने दांत होते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक वयस्क सामान्य कुत्ते में होते हैं बयालीस दांत, 42। भारत का पहला परमा, परमाणविक पावर स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था तारापुर, महाराष्ट्र में। तारापुर, महाराष्ट्र में, ठीक है। Option number B is correct. So इसके साथ मैं आपको thank you बोलता हूँ और आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहिए। आपको चैनल पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब करिए और हमारी वीडियोस आपको पसंद आती हैं तो इनको लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Okay, all the best.